यूपी के बदाईू में दो बच्चों की हत्या करने वाले साजित को पुलिस ने एंकाउंचर में धेर कर दिया है और साजित की हातों से जिन्दा बचे बच्चे ने बताया कि इस वारदात के समय दो आरोपी साजित और जावेद मौजूद थे उसने बताया कि साजित ने पहले बड़े भाई से चाय मंगवाई थी और फिर छोटे वाले से पानी मंगवाया बच्चे ने बताया कि जब मैं उपर गया तो साजित ने मेरा मूँ पकड़ लिया और तब यूनोंने चाकू मार दिया जिसे मुझे चोट लगी फिर मैं धक्का देकर नीचे भागा और मम्मी के साथ बहार आकर गेट लगा दिये मृतक भाईयों के बच्चे ने बताया कि वारदात के समय साजित और जावेद दोनों ही मौजूद थे और साजित ने मेरे बड़े भाई से चाए मंगवाई थी और चोटे भाई से पानी मंगवाया था जब बड़ा भाई चाए लेकर आया तो उसको मार दिया और फिर चोटा भाई आया तो उसे भी मार दिया मेरा छोटा वाला भाई चीखा चिलाया तम मैं ऊपर गया था बच्ची ने बताया जब मैं छट पर पहुँचा तो वो दोनों भाईयों को मार चुका था और गेट बंद कर रहा था उन्होंने मुझे देखा तो मुझे भी माणने की कोशिश की और मैं तभी उन्हें धक्का देकर भाग गया ये घटना बदायू कि सिविलाइं स्थाना इलाके की बाबा कॉलोनी की है जहां मंगलवार देश शाम साजित नाम का शक्स अपनी दुकान के सामने वाले विनोत सिंग के घर आया और इस दोरान उसने विनोत की पत्नी से पांच हजार रुपों की मांग की उन्होंने बताया कि साजिद ने उनसे पत्नी के जिलेवरी के लिए 5000 रुपे की मांग की थी जिसे हमने दे भी दिये थे उसके बाद उसने कहा कि उसकी तब्यत थोड़ी सही नहीं लग रही है और ऐसा कहते हुए वो घर में उपर चला गया चट पर दोनों बच्चे आयोश और युवराज थे जहां उसने दोनों का मडर कर दिया कि सामें लगी है और सामें कुछ कह रहा था उस टाइम जिस टाइम वो मार रहा था घूट कि अलगरा हुआ था क्भी कुछ वा क्ये तूभ तरनों कुछ हुआ हुआ है प्र टोनों सक्ट सैने कूछ अर little कुछ हापको याद आता है उसके आखरी बात्चीता कर दो कर दो